फिफ्थ जो यूनिट है वो पॉपुलेशन एंड सेटलमेंट ज्योग्राफी की है, यानी जो फिफ्थ जो आपकी है उसके दो पार्ट कर दिए हैं, एक पार्ट में पॉपुलेशन ज्योग्राफी दिया है और दूसरे पार्ट में सेटलमेंट ज्योग्राफी दिया है। अब पॉपुलेशन ज्योग्राफी है उसमें सोर्सेस ऑफ पॉपुलेशन डाटा, जैसे आपने देखा होगा डाटा दो तरीके का आपने पढ़ा होगा, एक प्राइमरी डाटा होता है, एक सेकेंडरी डाटा होता है। तो प्राइमरी डाटा हम जो फील्ड में जाके कलेक्शन करते हैं और सेकेंडरी डाटा जो है जो हमें अदर सोर्सेज से मिलते हैं जो पब्लिश्ड होते हैं, जैसे सेंसस हो गया, सैंपल सर्वे हो गया, वाइटल स्टेटिस्टिक्स हो गया, डाटा रिलायबिलिटी एंड एरर्स, ये सब इसमें ऐड किया गया है NET के सिलेबस में। वर्ल्ड पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, उसके मेजर्स क्या-क्या हैं, पैटर्न्स क्या-क्या हैं और उसके डिटर्मिनेंट्स कौन-कौन से हैं, तो ये आपको पढ़ना है। उसके बाद वर्ल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ की कौन सी जो है कंट्रीज जो हैं वो डेमोग्राफी के कौन से ट्रांजिशंस में है, क्योंकि ट्रांजिशन से भी हमें पता चल जाता है कि कहाँ पे हाई फर्टिलिटी रेट है, कहाँ पे हाई मोर्टेलिटी रेट है, कहाँ पे लो मोर्टेलिटी रेट है, कहाँ पे लो फर्टिलिटी रेट है, ये सब चीज़ें तो आपको ये ध्यान रखना है। इसमें pre historic to modern period तक आपको देखना है। डेमोग्राफी ट्रांजिशन थ्योरी जो है, जैसे आपने थॉमसन एंड एटकिंसन का नाम सुना होगा, इसके साथ साथ और कितनी और भी काफ़ी थ्योरी है जो आपको पढ़नी है। जैसे थ्योरीज ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ में माल्थस की थ्योरी है। माल्थस की थ्योरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूजीसी NET में हमेशा क्वेश्चन आता रहता है कि माल्थस की थ्योरी के अकॉर्डिंग जो पॉपुलेशन है वो किस दर से बढ़ती है और जो आपका जो फूड ग्रेन है या फिर आपका जो रिसोर्सेस हैं वो किस दर से बढ़ते हैं, तो वो इनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं। अर्थमेटिक में अर्थमेटिक से कौन सा बढ़ता है, ज्योमेट्रिक फॉर्म से कौन सा कौन सा बढ़ता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। इसमें सेटलर की थ्योरी है, फिर रिकार्डो की क्या जो थ्योरी है वो तीनों आपको पढ़नी है इसमें। फिर फर्टिलिटी एंड मोर्टेलिटी एनालिसिस, उसमें आपको इंडाइसिस कौन कौन से हैं, डिटर्मिनेंट्स कौन कौन से हैं, फिर वर्ल्ड पैटर्न क्या है फर्टिलिटी एंड मोर्टेलिटी का। जैसे आप देखोगे अफ्रीकन जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे आपको मोर्टेलिटी रेट भी ज़्यादा मिलेगा, फर्टिलिटी रेट भी ज़्यादा मिलेगा। या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो अल्प विकसित देश हैं या फिर जो आपका अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ पे फर्टिलिटी मोर्टेलिटी रेट दोनों हाई मिलता है। इसके साथ साथ जहाँ आपके आ, क्या है डेवलपिंग कंट्रीज़ है वहाँ पे आपको मीडियम टाइप का मिलेगा, या फिर जहाँ पे आपका डेवलप्ड कंट्रीज़ है वहाँ पे फर्टिलिटी और मोर्टेलिटी रेट दोनों क्या है बिल्कुल लो मिलेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं माइग्रेशन की। तो माइग्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, type of migration, causes and consequences और इसके मॉडल्स। मॉडल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मॉडल्स थ्योरीज तो आपको किसी भी यूनिट की नहीं छोड़नी है, उसमें आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि कौन सा मॉडल किसके लिए प्रयोग किया गया है और वो किसने दिया है और किस ईयर में दिया है। इसके बाद पॉपुलेशन कंपोजिशन एंड कैरेक्टरिस्टिक्स, जिसमें एज एंड सेक्स।
कॉम्पोजिशन आपको देखना है, रूरल अर्बन कॉम्पोजिशन देखना है, occupational structure and education levels, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें आप जब पढ़ोगे कॉम्पोजिशंस में तो एज एंड सेक्स में आप पढ़ोगे पिरामिड्स, तो पिरामिड से रिलेटेड काफ़ी बार क्वेश्चन आ जाते हैं कि कौन सा पिरामिड किस कंट्री के लिए, तो आपको ये ध्यान रखना है। Population policies in developed and developing countries, यानी भारत जैसे डेवलपिंग कंट्रीज में कैसी पॉपुलेशन पॉलिसी अपनाई गई है और जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ कैसे पॉपुलेशन पॉलिसी, क्योंकि आप देखोगे कि डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं वहाँ पर फर्टिलिटी रेट इतना कम होता है कि वहाँ पर फर्टिलिटी रेट इंक्रीज़ करने के लिए पॉलिसीज़ बनती है। लेकिन जैसे जहाँ हम डेवलपिंग कंट्री भारत जैसे हो गया इनकी बात करें तो यहाँ पर फैमिली प्लानिंग जैसी जो पॉलिसीज़ है वो अपनाई जाती है, तो आपको इनके बारे में पढ़ना है। इसके बाद इसका सेकेंड पार्ट आता है सेटलमेंट ज्योग्राफी, जिसको बोलते हैं बस्ती भूगोल या आवासीय भूगोल। ठीक है, सेटलमेंट ज्योग्राफी में रूरल सेटलमेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी आपके आगे के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जो बच्चा सेटलमेंट ज्योग्राफी में रिसर्च में जाना चाहता है। तो टाइप्स, पैटर्न्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन इसमें आपको देखना है। Contemporary problems of rural settlements, rural urban migration काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में, और कोविड पीरियड में आपने देखा होगा ये काफ़ी हाईलाइट भी हुआ है माइग्रेशन जो है। फिर लैंड यूज चेंजेस और उसके बाद land acquisition and transactions, theories of origin of towns जिसमें गॉर्डन की थ्योरी है, उसके बाद हेनरी है, फिर लेविस ममफोर्ड है, तो इनके बारे में आपको देख लेना है। Characteristics of and process of urbanization in developed and developing countries, ये आपको देखना है। Factor of urban growth, trends of urbanization, size, structure and function of urban areas, ये उन लोगों के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो अर्बन ज्योग्राफी में जाके रिसर्च करना चाहते हैं, अपना स्पेशलाइजेशन जो है वो अर्बन ज्योग्राफी में लेना चाहते हैं, तो वो काफ़ी अच्छे से पढ़े से। Urban system, law of the primate city, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें भी जितने भी थ्योरीज हैं, मॉडल्स हैं, वो अच्छे से ध्यान रख ले कि किसने क्या मॉडल दिया है, क्योंकि हमेशा जो क्वेश्चन आया है इसमें से वो मॉडल्स में से आया है। जैसे प्राइमेट सिटी कॉन्सेप्ट किसने दिया, रैंक साइज रूल हो गया, सेंटर प्लेस थ्योरी से थ्योरी में से क्वेश्चन आ जाता है, लोस और क्रिस्टालर्स के। उसके बाद internal structure of the city जिसमें model of of urban land use है, जिसमें बर्गेस, हैरिस एंड उलमैन का मॉडल है, होमर हायट का मॉडल है, तो ये सारे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद concept of mega cities, global cities and edge cities, changing urban forms ये दिया है, जिस क्या डिस्कस करना है, peri urban areas, rural urban fringe, sub urban rings and satellite towns, social segregation in the city. Social segregation का मतलब होता है जो अलगाव है, वहाँ पर सामाजिक अलगाव की जो स्थिति है किसी नगर में वो क्या है, तो ये आपको इसमें देखना है। अर्बन सोशल एरिया एनालिसिस देखना है आपको, manifestation of poverty in the city, slums, informal sector growth, crime and social exclusions, ये सब आपको इसमें देखने हैं।
इसके बाद Geography की बात आती है, geography of economy and regional development. इसमें जैसे NET ने इसके पांच पार्ट किए हैं, जिसमें पहला इकोनॉमिक Geography है, फिर एग्रीकल्चर Geography है, फिर इंडस्ट्रियल Geography है, फिर रीजनल Geography है एंड फिर geography of transportation and trade. तो ये है, आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिक्स यूनिट में इकोनॉमिक Geography की। तो इकोनॉमिक Geography में पहला है factor affecting spatial organisation of economic activities. तो आपको ये देखना है कि कौन-कौन से फैक्टर हैं और वो कौन-कौन से एक्टिविटी को प्रभावित कर रहे हैं। प्राइमरी है तो वो क्या किस तरीके से इफेक्ट कर रहा है, कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं प्राइमरी को। प्राइमरी में आपने बेसिकली पढ़ा भी होगा कि उसमें क्या आता है, एग्रीकल्चर आपकी आ जाती है, उसमें आपका माइनिंग आ जाता है, उसमें आपका जो ये गैदरिंग है वो आ जाता है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये कैसे इफेक्ट होता है, और जो हंटिंग है वो भी प्राइमरी एक्टिविटीज़ में आ जाता है। सेकेंडरी एक्टिविटी जो है उसको मैन्युफैक्चरिंग करने का काम करता है, तो सेकेंडरी एक्टिविटी है, फिर क्वार्टनरी है, टर्सरी है, तो ये सारी एक्टिविटीज़ आपको अच्छे से पढ़ लेनी है। और इसमें क्वेश्चन होता है कॉलर्स के अकॉर्डिंग हम कैसे डिवाइड करते हैं किसी वर्क को या फिर प्रोफेशंस को, ठीक है। जैसे जिसमें रेड कलर हो गया, ब्लू कलर हो गया, गोल्डन कलर्स हो गए, वाइट कलर्स हो गए, तो ये कौन-कौन से आपके लेबर्स हैं, उनको किन किन कलर्स के नाम से, या फिर कौन-कौन से प्रोफेशंस हैं उनको किन किन कलर्स के नाम से जाना जाता है, तो आपको इसका ध्यान रखना है। फिर natural resources classification, distribution and associated problems, ये आपको देखना है विश्व में कौन-कौन से रिसोर्सेज कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। फिर natural resources management, world energy crisis in development, sorry in developed and developing countries, इनके बारे में आपको पढ़ना है। अब एग्रीकल्चर Geography की अगर हम बात करें तो उसमें land capability, classification and land use planning, cropping pattern, methods of delineation, crop combination, region and crop diversification. ये पहले भी आ चुका है डाइवर्सिफिकेशन और क्रॉप कॉम्बिनेशन में से क्वेश्चन, तो आप लोग इसको अच्छे से पढ़ें एक बार। वॉन थ्यूनेन का मॉडल काफ़ी इंपॉर्टेंट है लैंड यूज प्लानिंग का, और इसमें से क्वेश्चन आते भी हैं काफ़ी बार, तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ना। Measurement and determinants of agriculture productivity, regional variations in agriculture productivity, फिर agricultural system of the world, ये आपको देखना है कि कौन सी जगह पर क्या कृषि की जाती है। आप लोगों को देख लेना है ये, क्योंकि काफ़ी बार ये जीएस के क्वेश्चंस में भी आ जाते हैं। जैसे आप देखोगे जो कहवा है, कोको है, तो ये सारे के सारे क्या हैं आपके, जो आपका भूमध्य रेखीय जो क्षेत्र है वहाँ पे उगाया जाता है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि कौन कौन सा एग्रीकल्चर का एग्रीकल्चरल सिस्टम क्या है वर्ल्ड का। फिर इसके बाद आता है इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी। इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी में classification of industries, factor of industrial locations, theories of industrial location. अब इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है वेबर की थ्योरी और Hoover, Augustus Laws, Pratt, D M Smith, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉडल्स हैं, तो आप लोगों को ये पढ़ना है और ध्यान रखना है। डेवलप्ड कंट्रीज जिसमें टूरिज्म इंडस्ट्री भी आपको इसमें ध्यान रखना और इसके साथ साथ tourism industry, world distribution and growth of information and communication technology, इसके बारे में आपको पढ़ना है। Knowledge production, education and R and D industries, इन सब के बारे में आपको देख लेना है। फिर इसके बाद आता है geography of transport and trade. ये इसमें भी मॉडल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके, theories and models of spatial interaction, जिसमें एडवर्ड उलमैन का थ्योरी है और हर्स्ट की थ्योरी आपको दी गई है, तो आपको ध्यान रखना है इसका। Measures and indices of connectivity and accessibility, ये आपको इसमें देखना है। ठीक, और इसके बाद स्पेशल फ्लो मॉडल्स है जिसमें ग्रेविटी मॉडल है एंड इट्स वेरिएंट, कौन कौन से इसके वेरिएंट है ये देखना है। डब्ल्यू टी ओ आपको देखना है, ग्लोबलाइजेशन क्या है, लिबरलाइजेशन क्या है, वर्ल्ड ट्रेड पैटर्न क्या है, उसके साथ साथ problems of and prospect of inter and intra regional corporate and trade. तो वर्ल्ड ट्रेड पैटर्न में आपको देखना है कि कौन सी कंट्री क्या एक्सपोर्ट कर रही है और किसको एक्सपोर्ट कर रही है, और वैसे ही आपको देखना है कि जो आपके कंट्री का फ्लो क्या है उसमें पैटर्न में। तो आपको वर्ल्ड वाइड ये देखना है कि डेवलप्ड कंट्री है वो उसमें कौन सी कंट्री जो है वो किस तरफ ज़्यादा इंपोर्ट कर रही है, डेवलपिंग के तरफ ज़्यादा कर रही है या फिर डेवलप्ड की तरफ ही ज़्यादा कर रही है, तो आप लोगों के ध्यान रखना है। इसके बाद रीजनल डेवलपमेंट है। रीजनल डेवलपमेंट में क्या है आपका टाइपोलॉजी ऑफ रीजन्स, इसमें यानी आपको टाइप्स बताने हैं, जिसमें दो तरीके के आपको रखना है, फॉर्मल और फंक्शनल क्लासिफिकेशन रीजन्स के। उसके बाद वर्ल्ड रीजनल डिस्पैरिटीज, जितने भी आ, क्या है असमानताएं हैं प्रादेशिक विश्व में, तो उनके बारे में आपको बताना है। थ्योरीज एंड रीजनल डेवलपमेंट, जिसमें एल्बर्ट का है, हायरिशमैन का है, गुन्नार मिर्डाल का मॉडल है, फ्रेडमैन का मॉडल है, dependency theory of under development है, ग्लोबल इकोनॉमिक ब्लॉक्स हैं, regional development and social movement in India, ये सारे आपको इसमें पढ़ने हैं। इसके बाद आता है cultural and social political geography. तो कल्चरल एंड सोशल ज्योग्राफी इसमें क्या है आपका concept of culture, cultural complexes, areas and regions के बारे में आपको बताना है, cultural heritage, cultural ecology, cultural convergence, social structure and process, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देख लेनी है। सोशल वेलबींग क्या होता है ये देख लेना। क्वालिटी ऑफ लाइफ यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इसको अच्छे से देख लेना। सोशल एक्सक्लूजन हो गया, spatial distribution of social groups in India, tribes काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्राइब्स से कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाता है या लैंग्वेज से जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन आ जाता है। Environment and human health, disease ecology, nutrition status, ये सारा आपको देख लेना है इसमें। इसके बाद आता है पॉलिटिकल ज्योग्राफी। पॉलिटिकल ज्योग्राफी में बाउंड्रीज एंड फ्रंटियर्स, तो आपको ध्यान रखना है, पहले भी प्रीवियस ईयर में भी क्वेश्चन आ चुका है, जैसे कि दो देशों के बीच की रेखा को क्या कहते हैं, जैसे भारत और पाकिस्तान के बारे में बात कर ले तो रेड क्लिफ है, भारत और चीन के बारे में बात कर ले तो मैकमोहन है। तो इस तरीके से और भी काफ़ी सारी रेखाएं हैं, तो उनका आपको ध्यान रखना है कि कौन सी रेखा किसके बीच में और उसको क्या कहा जाता है। हार्टलैंड की थ्योरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन आता है। हार्टलैंड, रिमलैंड और एक था एयर से संबंधित, एयर पावर से संबंधित, तो तीनों को अच्छे से आप ध्यान रख लेना कि किसमें किसकी थ्योरी में क्या कहा गया है। Trends and developments in political geography, geography of federalism, electoral reforms in India, determinants of electoral behaviour, geopolitics of, of climate change, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जियोपॉलिटिक्स ऑफ वर्ल्ड रिसोर्सेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जियोपॉलिटिक्स ऑफ इंडियन ओशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये प्रीवियस ईयर में पूछा भी जा चुका है इंडियन ओशन से related question. Regional organisation and cooperation, जिसमें सार्क, एशियन, ओपेक और ईयू के बारे में पूछा गया है, तो ये आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं कि कौन सी कंट्री में इनका क्या है मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, और इसमें कौन-कौन से देश शामिल है और इनका एजेंडा क्या है मुख्य, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद neo politics of the world natural resources, तो ये आपको इसमें पढ़ना है। इसके बाद एट्थ यूनिट की बात करें तो इसमें ज्योग्राफिकल थॉट आ जाता है।
जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।